प्रिय छात्र एवं छात्राओं, मैं आपका हिंदी विषय का शिक्षक महेंद्र धाकड़ और आज हम पढ़ेंगे हमारे हिंदी विषय का पांचवा अध्याय, जिसका नाम है लघु कथाएँ। लघु कथा का उद्भव सन 1901 ईस्वी में श्री माधवराव सप्रे द्वारा लिखित एक टोकरी भर मिट्टी से माना जा सकता है। प्रस्तुत दो लघु कथाओं में से दूध का मूल्य में कृतज्ञता का सकर्मक स्वरूप प्रस्तुत किया गया है और दूसरी लघु कथा शब्द और अनुभूति में प्रकृति में व्याप्त सौंदर्य ग्रहण करने की क्षमता के विकास से ही अनुभव करने की प्रेरणा दी गई है। हमारी पहली लघु कथा है दूध का मूल्य। अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए घर घर छोटी मोटी चीज़ें बेचने के प्रयास में एक बालक अपनी भूख मिटाने के लिए एक घर के दरवाजे पर दस्तक देता है। एक असहाय बालक है जो अपना जीवन यापन करने के लिए और अपनी पढ़ाई करने के लिए काम करता है, कुछ सामान बेचता है और बहुत गर्मी व भूख प्यास से परेशान होने के कारण वह चक्कर खाकर एक जगह गिर जाता है। फिर वह हिम्मत करके एक घर पर जाता है, जहाँ दरवाज़ा बजाता है और वहाँ से एक गृहिणी निकल कर आती है। बच्चा उस घर भीख मांगने के हिसाब से गया था, परंतु महिला को सामने देखते ही बालक का आत्मसम्मान जाग उठा। उसने रोटनी मांगने के बजाय सिर्फ प्यास बुझाने के लिए पानी मांगा। भूखे प्यासे बालक की दशा देखकर महिला को दया आ गई। वह घर के भीतर गई और बालक को पीने के लिए एक गिलास दूध दे दिया। आश्चर्यचकित बालक ने उस दयालु महिला का चेहरा देखा और बिना कुछ कहे धीरे धीरे दूध पी लिया। उसकी आँखों में आदर और कृतज्ञता का भाव भर आया था। उसने विनम्रता से उस महिला से सवाल किया कि मैं इस दूध का मूल्य कैसे चुका पाऊँगा। बालक की बात को सुनकर उस महिला ने कहा, इस दूध के लिए तुम्हें कुछ भी नहीं चुकाना होगा। हमारे बुजुर्गों ने सिखाया है कि सदा सहिता के किसी काम के लिए किसी भी तरह की कीमत की अपेक्षा नहीं करना चाहिए। कृतज्ञ बालक उस महिला को सश्रद्ध निहारता चला गया। बहुत वर्षों बाद वह दयालु महिला एक गंभीर बीमारी की शिकार हो गई। उस शहर के डॉक्टर उसका इलाज कर कर के हार चुके थे, अर्थात उसका सही तरीके से इलाज नहीं हो पा रहा था। वही महिला बीमार ही थी, वह ठीक नहीं हो पा रही थी।
उस शहर में उस महिला का इलाज न होने के कारण उसे राजधानी के विशेषज्ञ डॉक्टर से इलाज एवं ऑपरेशन कराने का परामर्श दिया। महिला को राजधानी के बड़े अस्पताल में भर्ती कराया गया। उस प्रसिद्ध डॉक्टर के सामने महिला मरीज के सभी कागजात लाए गए। डॉक्टर को बताया गया कि वह अमुक शहर से आई है तो डॉक्टर की आँखों में चमक सी आ गई। उसने उस महिला का ऑपरेशन और उसकी देखभाल की और उसे ठीक कर दिया। डॉक्टर ने उसकी सेवा बड़े ही दिल से की व श्रद्धा भाव से की और कुछ ही समय में वह महिला पूरी तरीके से स्वस्थ हो गई। नया जीवन पाकर महिला बहुत खुश थी। उसने अस्पताल के स्टाफ से भुगतान के लिए बिल मांगा तो कुछ देर बाद उसके हाथ में एक लिफाफा आया। महिला को लगा कि बड़ी भारी भरकम राशि मुझे चुकानी पड़ेगी, बहुत महँगा बिल आया होगा। परंतु महिला ने जब लिफाफा खोला और देखा तो महिला का दिल धड़क सा रहा था। डर रही थी वह कि बहुत बिड़ बड़ा बिल होगा, परंतु बिल का भुगतान बरसों पहले हो चुका एक गिलास दूध, ऐसा उस लेटर में लिखा हुआ था। और उसके नीचे यह लिखा, उसके हस्ताक्षर थे, आपका दूध वाला बच्चा जो आज डॉक्टर है। वह लड़का जो उस समय उस महिला से दूध मांगा था, वह लड़का आज बहुत बड़ा डॉक्टर बन चुका है और जिस महिला का इलाज अभी हुआ वह उसी डॉक्टर ने किया जो उस समय बच्चा था और अपनी भूख मिटाने के लिए महिला से पानी मांगने गया था, परंतु महिला ने उसे एक गिलास दूध दिया था। कृत उपकार के प्रति कृतज्ञता ज्ञापन का श्रेष्ठतम रूप इस लघु कथा का कथ्य है, जो न केवल प्रभावात्मक है अपितु अनुकरणीय भी है। अब हमारी हमारी दूसरी लघु कथा शब्द और अनुभूति को समझेंगे। सौंदर्य को अनेक प्रकार से परिभाषित किया जाता है। कोई इसे इंद्रियों को सुख प्रदान करने वाले भौतिक रूप तक सीमित कर देता है तो कोई इसको आत्मिक सुख देने के तत्व की प्रधानता देता है। रविंद्रनाथ टैगोर सौंदर्य शास्त्र पर एक पुस्तक पढ़ रहे थे। बहुत ध्यान से पढ़ते हुए वे यह जानने को उत्सुक हो उठे कि सौंदर्य क्या है। आधी रात बीत चुकी थी, पूर्णिमा की रात थी। उन्हें नींद भी आने लगी और उब भी होने लगी। वे समझ नहीं पा रहे थे कि सौंदर्य क्या है। जब वे शांत हो गए तो फूंक मारकर मोमबत्ती की रोशनी बुझा दी। जैसे ही उन्होंने मोमबत्ती बुझाई, चांदनी उनके दरवाजे और खिड़की में से झांकती हुई कमरे में घुस आई। सारा वातावरण ज्योतिर्मय हो गया। उन्होंने खिड़की के पार से देखा तो ऐसा लगा जैसे चाँद उनसे कह रहा हो, मैं बहुत देर से तुम्हें याद कर रहा था, पर तुम किताबों में डूबे थे। ठंडी हवा का झोंका आया और उनका तन मन बदन चांदनी में नहा गया। इस प्राकृतिक मनोहारी सौंदर्य को देख वे इतने अभिभूत हो गए कि उनके मुख से अकस्मात निकल पड़ा कि यही ही सौंदर्य है, यह है सौंदर्य।
वे कक्ष से बाहर निकल छत पर आ गए। उन्हें लगा जैसे वे चांदनी की झील में उतर गए हों। अब समझ में आया कि शब्द तो माध्यम है, मुख्य बात तो अनुभव की है, जिससे गुजरना होता है। केवल शब्द पर ठहर कर अनुभूति नहीं होती, इसलिए यात्रा के आरंभ में शब्द अवश्य है, पर अंत नहीं हो सकते। अंत में अनुभव काम आएगा और यही सिद्धांत जीवन के हर क्षेत्र में लागू होता है। इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि सभी चीज़ें सिर्फ पढ़कर ही समझी नहीं जा सकती, कुछ चीज़ें अनुभव करके भी सीखी व समझी जाती हैं। इस प्रकार हमारा अध्याय लघु कथाएँ समाप्त होता है।